नक्शा विवाद को लेकर पिछले कुछ दिनों से भारत और Nepal के बीच में तनाव बढ़ता जा रहा है और इसी बीच शुक्रवार को जो फायरिंग की घटना हुई है, उसने दोनों देशों के रिश्तों में और ज़्यादा तल्खी पैदा कर दी है। इस वक्त हम बिहार के Sitamarhi ज़िले में जो Indo-Nepal border है, उसी जगह मौजूद हैं जहां पर कल फायरिंग की घटना घटी थी। और आप ये देख लीजिए, इस तरफ जो है ये Nepal की सीमा है और जहां मैं खड़ा हूं ये भारत की सीमा है। और ठीक इसी जगह पर जो है कल कुछ ग्रामीणों के साथ विवाद हुआ नेपाली पुलिस का, और उसके बाद जो है Nepal पुलिस की तरफ से 15 से 16 राउंड फायरिंग की बात सामने आई। और इस पूरी घटना में जो है तीन लोगों को गोली लगी, एक की मौत हो गई, दो घायल हैं जिनका इलाज चल रहा है Sitamarhi में, और एक जो ग्रामीण है उसको बंधक बनाकर Nepal पुलिस ने तकरीबन 24 घंटे तक अपने कब्जे में रखा और उसके बाद उन्हें उसे छोड़ा गया आज सुबह में। और यहाँ फ़िलहाल आप देखिए Nepal पुलिस यहाँ पहुँची हुई है अपने सीमा के पास और वो भी यहाँ पर जांच कर रही है कि आखिर किस तरीके से घटना हुई थी यहाँ पर। और आप देखिए कैसे Nepal पुलिस की टीम यहाँ पर आई हुई है, पूरे मामले की यहाँ पर वो लोग भी तफ्तीश कर रहे हैं जो फायरिंग की घटना घटी थी, किन हालात में घटी थी, क्योंकि जो बात सामने आ रही है कि लॉकडाउन के दौरान ग्रामीण, क्योंकि ये Nepal का जो बॉर्डर है वो काफ़ी पोरस बॉर्डर है, यहाँ से बहुत सारे लोगों के रिश्तेदार दूसरे Nepal की सीमा के उस पार भी रहते हैं, तो ऐसे में आना जाना लोगों का लगा रहता है। और कल कुछ लोग जब अपने संबंधियों से मिलने के लिए जा रहे थे, उसी दौरान जो बात सामने आ रही है कि Nepal पुलिस ने पैसे मांगे मुलाकात कराने के लिए, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान ये बात काफ़ी लोगों ने बताई है कि Nepal पुलिस जो है पैसे लेकर लोगों, भारतीय लोगों को सीमा को उस पार जाने की इजाज़त दे रही है लोग अपने संबंधियों से मिलने के लिए। और कल इसी को लेकर, पैसे को लेकर विवाद हुआ, जिसके बाद Nepal पुलिस ने भारतीय सीमा में घुसकर जो है वो फायरिंग की घटना को अंजाम दिया और इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई और दो अन्य घायल हो गए हैं जिनका इलाज इस वक्त अस्पताल में चल रहा है। और एक को जो बंधक बना लिया गया था उसको काफ़ी प्रेशर हुआ, डिप्लोमेटिक लेवल पे भी काफ़ी जो बातचीत हुई है, उसके बाद उसे आज सुबह जो है छोड़ा गया है। तो ऐसे में नक्शा विवाद को लेकर भारत और Nepal के बीच में पहले से ही तनाव का माहौल था और ऐसे में जो ताज़ा घटना घटी है फायरिंग की, इसने दोनों रिश्तों के बीच में तल्खी और बढ़ा दी है। कैमरा पर्सन दीपक कुमार और केशव आनंद के साथ रोहित सिंह, इंडो Nepal सीमा, Sitamarhi.